बांगलादेश के ओलराउंडर शाकेब अलहसन ने शनिवार 18 मार्च को आयरलेंड के खिलाफ खेले गए पहले वंडे मैच में 93 रन की पारी खेल कर इतिहास रच दिया। शाकेब ने 89 गेंडों का सामना करते हुए अपनी पारी में नौचो के लगाए। शाकेब वंडे में 7000 रन और 300 विकेट लेने वाले दुनिया के तीसरे क्रिकेटर बन गए हैं। उनसे पहले श्रीलिंका के सनद जैसूरिया और पाकिस्तान के शाहिद अफ्रीडी ने ही यह कारनामा किया था। शाकेब 228 वंडे में यहां तक पहुँचे हैं जो कि सबसे तेज हैं। अफ्रीडी ने 341 पारी और जैसूरिया ने 397 पारियों में यह मुकाम हासिल किया था। कर्टिस कैमफा द्वारा डाले गए पारी के 20 में ओव में एक रन दोर करवे इस की रतिमान तक पहुँचे हैं। तमीम इकबाल के बाद शाकेब दूसरे बांगलादेशी खिलारी हैं जिन्होंने वंडे में 7000 या उससे ज़्यादा रन बनाए हैं। इंग्लेंद के खिलाफ इस महीने की शुरुआत में वंडे मैच के दौरान शाकिब ने 300 विकेट का आखड़च हुआ था। तीसरे वंडे में रेहान एहमत को आउट कर इस फॉर्मेट में 300 विकेट लेने वाले बांगलादेश के पहले गेंदबाज बने थे। सनक जैसूरिया और डैनियल विकेट लेने वाले वह तीसरे बाय हाथ के गेंदबाज है। शाकिब के नाम बांगलादेश के लिए टेस्ट और T20 इंटरेशनल में भी सबसे ज्यादा विकेट लेने का रिकॉर्ड है। उन्होंने टेस्ट में 231 और T20 इंटरेशनल में 443 विकेट चटकाए हैं और सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले खिलारियों की लिस्ट में पांचवे नमबर पर काबिज है।